एक सवाल आया कि मैं अपने बच्चे की एजुकेशन की तैयारी insurance से किस तरीके से कर सकता हूं, तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि आप लाइफ insurance प्रोडक्ट से किस तरह से अपने बच्चे की हायर एजुकेशन को प्लान करेंगे। सो अंत तक वीडियो में बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इस तरीके की इन्फॉर्मेशन लगातार मिलती रहे। तो बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। Hi, I am Viplav Majumdar, founder of Planyourworld.com. सत्रह सालों में पंद्रह हज़ार लोगों के एक्सपीरियंस के साथ हमने स्टार्ट किया लोगों की ट्रेनिंग करना फाइनेंशियल प्लानिंग की, ताकि वो अपने एडवाइज़र खुद बन सकें। आपके पास अलग-अलग इन्वेस्टमेंट्स हैं, आपने किस तरह से तय किया कि आपका इन्वेस्टमेंट सही है या गलत, मिसमैच है कि नहीं। सो, अभी जब हम लोग डिस्कस करेंगे तब भी कुछ बातें सामने आएंगी, बट आपको अगर अपनी लाइफ में प्रॉपर अपनी सेविंग्स का इस्तेमाल करना है तो join three days live workshop Money IQ class from Tuesday to Thursday at seven thirty P M at just two hundred and ninety nine. अगर आपके पास टाइम की कमी है तो आप ले सकते हैं मेरा recorded सेशन, जिसमें साथ में मिलेगी आपको ई बुक, जस्ट फोर हंड्रेड एंड नाइन्टी nine में सब कुछ आपको मिलेगा। Links are in the description. याद रखिएगा, आपके एडवाइज़र आप खुद ही हो सकते हैं। यहाँ पे मैं जवाब देता हूँ कि आप अपने insurance से किस तरीके से अपने वेल्थ को, अपने जितनी जिम्मेदारियाँ हैं उसको पूरी करेंगे। सो इसका तरीका क्या है? जब हम जिम्मेदारियों को पूरे करने की बात करते हैं तो थोड़ी बोझिल बातें होंगी। बोझिल बातें किस तरह से होंगी? सबसे पहले मैं ले लेता हूँ यहाँ पे आपका दिल का टुकड़ा, आपका बेटा या बेटी। इसके लिए अगर हायर एजुकेशन की बात मैं करूं तो मैं यहाँ पे एच ई ले लेता हूं। This is higher education and this is आज की तारीख में अगर मैं एज ए फादर बोलूं आपकी कितने की तैयारी आप चाहते हैं, what is your responsibility. Responsibility या जिम्मेदारी हम बोलते किसको हैं? देखिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी या जिम्मेदारी की बात करें तो हमें नहीं पता बच्चा हमारा क्या पढ़ेगा। हो सकता है एक पैसा ना लगे, हो सकता है सारा पैसा हमें लगाना पड़े। So it's up to you, but as a father आप क्या चाहते हैं कि आपकी तैयारी कितनी हो। अब मान लेते हैं यहाँ पे आपने एक, मैंने मैं फिगर ले लेता हूँ, लोग पाँच लाख भी खर्च करते हैं, लोग एक करोड़ भी खर्च करते हैं, मैं यहाँ पे दस लाख ले लेता हूँ। मान लेते हैं ये दस लाख रुपए हमें, हम अपनी तैयारी करना चाहते हैं। अब ये गोल तो है लगभग आज से दस साल के बाद। सो इसका मतलब कॉलेज वाले कोई डिस्काउंट तो देंगे नहीं, मेरा पैसा अगर गलत इन्वेस्टमेंट हो जाए, क्योंकि प्लान आते हैं पूरे इंडिया में, भाई अलग-अलग प्लान में वो बोलते हैं आपको ये ये मिलेगा, लेकिन अमाउंट कोई नहीं बताएगा। अब दूसरी पॉइंट क्या है यहाँ पे कि ये जो कॉलेज वाले हैं ना, ये महंगाई को छोड़ते नहीं है, ये महंगाई बढ़ाते चले जाते हैं। कितना मना कर लो, कितना भी मना करो, ये महंगाई बढ़ाते ही जाएंगे, पता नहीं क्यों। लेकिन असलियत ये है कि हमको पैसे उतने ही देने पड़ेंगे जितने ये मांग रहे हैं। तो अगर मैं सेवन परसेंट के हिसाब से इन्फ्लेशन ले लूँ तो हमने आपके लिए कैलकुलेटर यहाँ पे रखा हुआ है। सो इसको हम कैलकुलेट कर लेते हैं।
कि अगर हम 10 लाख रुपए लेते हैं और 10 लाख रुपए से 10 साल बाद की अगर मैं बात करूं 7 परसेंट पे डबल हो जाएगा लगभग, तो उन्नीस लाख सड़सठ हज़ार हो जाएगा। सो 19.67 लैक्स। सो ये मैं बात कर रहा हूँ एक child education की बात कर रहा हूँ अभी यहाँ पे। सो ये तो हो गया कि आपको इतने पैसे का अरेंजमेंट का करना है। अब बात आती है insurance plan से। भाई हमें कोई ना कोई प्लान देगा, बोलेगा आपके पास में एक प्लान है, बहुत अच्छा रिटर्न आ जाएगा। भाई साहब अच्छे रिटर्न का तो क्या करेंगे हमें नहीं पता, लेकिन अच्छा रिटर्न जो insurance में मिल सकता है that can be रफली फोर और फाइव परसेंट। तो अगर मैं पाँच परसेंट पे इसको ले लूँ तो आपके लिए कितना बनता है वो भी बता देता हूँ। अगर आप पाँच परसेंट का लेते हैं तो आपने मान लीजिए यहाँ पे सिंगल प्रीमियम इन्वेस्टमेंट कर दिया, सिंगल प्रीमियम। अब सिंगल प्रीमियम दस लाख रुपए आपने आज लगा दिए, दस साल के बाद इसकी वैल्यू हो जाएगी अपने आप पाँच परसेंट पे लगभग लगभग सोलह लाख रुपए, सोलह लाख, बाकी पैसा आप अपने पॉकेट से लगा दीजिए। सो insurance से अगर प्लान कर रहे हैं तो थोड़ा सा पेन तो लेना पड़ेगा देखिए, क्योंकि अल्टीमेटली डेथ क्लेम आता है उसके अंदर। फ्रेंड्स ध्यान रखिए, अगर डेथ क्लेम की बात करें तो टर्म प्लान चाहिए, पैसा इरोड नहीं करना। सेविंग किसकी? आपकी है। सेविंग अगर आपकी है तो insurance से wealth creation is impossible, nearly nearly impossible. आप अगर देखेंगे एसबीआई लाइफ को हाई कोर्ट का एक नोटिस, हाई कोर्ट का एक डिसीजन है जिसमें कि एसबीआई लाइफ के खिलाफ अभी चल रहा है कि एक जांच बैठी है। आप सोचो, आप अपनी पूरी ज़िंदगी कमाई डालते हो, महंगाई से अगर कम मिला, फ़ायदा क्या हुआ? दस लाख रुपए आपने यहाँ पे सिंगल प्रीमियम डाल दिया था। As a father, you are a responsible father. अगर आप इसको देख रहे हैं इस वीडियो को, तो क्या आपके बच्चे की वेल्थ बनी? ये तो घर का पैसा कम हो गया सर। सो याद रखिए, अभी ये एक एग्जाम्पल है। आप अगर इसी को रेगुलर प्रीमियम में बदल दीजिए, रेगुलर प्रीमियम में भी सेम कहानी आएगी। मैं यहाँ पे ले लेता हूँ कि 10 साल के लिए अगर हम इस इन्वेस्टमेंट को कर रहे हैं और मान लेते हैं कि हम ईयरली यहाँ पे अस्सी हज़ार रुपये जमा कर रहे हैं ईयरली। सो हमारे पास जो टोटल में मैच्योरिटी वैल्यू आएगी, अगर मैंने एट्टी थाउजेंड रुपीज़ ईयरली दिया है दस साल के लिए, सो इसका मतलब ये हो गया आफ्टर टेन ईयर्स फाइव परसेंट पे लगभग मेरी वैल्यू बनती है ten point five six lakhs. Friends, अगर आपको इन्फ्लेशन से ऊपर दो टका ना मिले या टैक्स देने के बाद इन्फ्लेशन जितना नहीं मिले तो आपका कोई गोल पूरा नहीं होगा। And this is the biggest culprit. पूरी ज़िंदगी आप पैसा सेव करते हो, सेव करने के बाद अगर महंगाई ही कवर नहीं हुई तो आप खरीदोगे कैसे? सेफ्टी कहाँ है? सेफ्टी तो है ही नहीं। What is guaranteed? Guaranteed is one thing only and that is inflation. So आप अगर अपने बच्चे की एजुकेशन इसके ज़रिए प्लान करना चाहते हैं, चाइल्ड एजुकेशन आप इंश्योरेंस के ज़रिए प्लान करना चाहते हैं, तो प्लीज़ रुक जाइए। बच्चे का भविष्य और अपना भविष्य खराब मत करिए। बच्चे को कवरेज चाहिए तो आप अपने ऊपर टर्म प्लान ले लो इंश्योरेंस का। और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं, इस तरीके का इन्वेस्टमेंट आप करते हैं, तो आपको सख्त ज़रूरत है आपको फाइनेंशियल प्लानिंग की पढ़ाई करने की। अल्टीमेटली आप अपनी सेविंग्स, इस सेविंग्स से ही आप अपनी फाइनेंशियल फ्रीडम बनाएंगे। अगर ये पैसे आप ऐसे फालतू के इंस्ट्रूमेंट में फंसा दोगे तो अल्टीमेटली फिर आपका भविष्य कहाँ से बनेगा। सो, अगर आपको लगता है कि आपको वाकई में पढ़ना चाहिए, आप कमिटेड हो, आप सीरियस हो अपने इन्वेस्टमेंट्स के लिए, अगर आपको अभी भी लगता है कि क्या फ़र्क पड़ता है तो कोई बात नहीं। अगर आपको लगता है कि नहीं, आपका पैसा है, बच्चे का हक है, तो लाइव सेशन या recorded सेशन से अपनी स्टडी को इमीडिएटली स्टार्ट करिए। Links are in the description. I invite you for my live session that is money IQ class. ये ट्यूसडे से थर्सडे लाइव चलता है और इसमें हम कवर करते हैं day one five mistakes that stop you from becoming rich even after saving for whole life. आप अगर पंद्रह बीस साल बिता चुके हैं तो पावर ऑफ कंपाउंडिंग का नुकसान तो ले चुके हैं। सो, आगे जो समय बचा है उसी में काम कर लिया जाए, सही दिशा में कर लिया जाए, क्योंकि जो इन्वेस्टमेंट आप आज करेंगे उसी पे सबसे ज़्यादा रिटर्न मिलने वाला है आपको, क्योंकि उसी पे सबसे ज़्यादा कंपाउंडिंग होगी। Unknown mystery of financial independence in five to seven years, ये डे वन हम कवर करते हैं। How wealthy people create alternate sources to pay bills for their luxury, ये हम लोग कवर करते हैं फर्स्ट डे में। Day two we discuss the real cases. So हम साढ़े सात बजे शुरू करते हैं, लगभग दस बजे तक क्लास चलती है। सो, पांच रियल केसेस आपके साथ डिस्कस करेंगे। Dos and don'ts to fulfil your responsibilities, how middle class families can create alternate income like rich, कम पैसे के साथ भी ये पॉसिबल होती है। Understand all options to move to upper class in your situation. आप मिडिल क्लास से अपर क्लास कैसे जाएंगे, ट्रांसफॉर्मेशन की जर्नी क्या होती है वो भी डिस्कस करूंगा। सत्रह सालों का जो एक्सपीरियंस है उससे आप ये प्रोग्राम डिज़ाइन किया गया है और thousands of people have taken the benefit of this. Strategies that people use to move from middle class to upper class.
ये डिस्कस करेंगे। Then day three is the day of implementation कि आप अपनी लाइफ में इसको किस तरह से यूज़ करेंगे। ये प्रोग्राम लाइव आपकी मेहनत के कारण हम इस पे डिस्काउंट देते हैं और इसलिए हम इसको 299 में करते हैं, क्योंकि हम और आप दोनों मिलके मेहनत करते हैं इसके अंदर में। और इसी का अगर आप recorded वर्जन में जाते हैं जहाँ पे आपके पास टाइम कम है तो आप रिकॉर्डिंग से कर सकते हैं, इमीडिएटली शुरू कर सकते हैं। You get the recording of Money IQ class, साथ में मिलती है आपको मेरी e book how to replace salary with alternate pension in five years. ये ई बुक लगभग पंद्रह हज़ार लोगों ने इसको पढ़ा है और उनको पसंद किया है। This is a financial planning guide, complete guide सिर्फ तीस पन्ने में है। ये दोनों चीज़ें आपको सिर्फ 499 में मिलती हैं। इनके लिंक डिस्क्रिप्शन में है। If you are really worried about your portfolio, start your study now.